ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालू अब आपको भगवान सूरदेव की किरपा से 29 अक्टूबर से 12 नवंबर यानिक इन 15 दिनों में पांच बड़ी तूफानी खबर मिलने वाली हैं पांच बड़ी खुशकवरियां आपको मिलेंगी भगवान शुर्यदेव क्या सिर्वास से क्योंकि इन पंद्रा दिनों में सुर्य का सुवयोग, कारशिद्योग, राध्योग और धन्योग जैसे सुवयोग बन चुके हैं जिसमें कि पांच बड़ी तूफानी खबर आपको मिलेगी, यूँ कहें कि सोने के रत पर आपकी किस्मत सवार हो जाएगी अब सोने के रत पर इतना भागेशाली समय होगा स्वयम भगवान सुरदेव आपकी राशिवालों के लिए इस समय को अब बहुती अच्छा बनाने वाले हैं क्योंकि आपके गिरहों में कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे जो कि आपके लिए मंगल कारी सुब कारी शाबित होंगे जिसकी वज़े से आपके लिए यह समय अब अनेक उपर करके लाब धनलाव और बड़े-बड़े सफलताओं से भरा समय रहेगा तो दोस्तों कौनशी पांच बड़े खुसकवरियां आपको मिलेंगी 29 अक्टूबर से 12 नवंबर इस वीडियो के माद्यम से मैं आपको वही बताएंगे 15 दिनों का शंपुन शाटी क्रासिफल ग्रह नक्षत्रों के इसाब से वीडियो तैयार की गई है पूरा वीडियो देखें शाटी क्रासिफल चादोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शुर्देव का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स में जैसुर्देव वश्य लिख देना जिससे भगवान सुर्देव की किरपा आपके उपर सदैब बरसे तो चलिए बात करते हैं किस प्रकार भगवान सुर्देव की किरपा से 29 सक्टूबर से 12 नवंबर इन 15 दिनों का समय आपकी राशिवालों के लिए रहेगा चलिए शुरू करते हैं दोस्तो इस समय आप भवनात्मक रूप से सशक्त रहेंगे ग्यानवर्दक तथा रोचक कारों में समय व्यातीत होगा परिवार के साथ धर्मिक इस्थल पर भी जाने का प्रोग्राम बनेगा आप अपने व्यक्तितों में शकारात्मक रूप से परिवरतन भी महसूस के जमीन जाइजाद और निवेस जैसी गतिविदियों में वेस्तता बनी रहेगी उत्तम समाचार की भी प्राप्ति होगी आप प्रतेक कारे में रूची लेकर अपनी छमताओं के नुसार काम को अंजाम देंगे दोस्तो कुल मिलाकर यह समय आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तो इस समय आप अपने आपको मानसिक रूप से मजबूत महसूस करेंगे आपका अपने व्यक्तित्व को निखारने के प्रती विसेश ध्यान रहेगा किसी महत्पपून व्यक्ति से मिलने के बाद लाबदायक योजनाय भी बनेंगी शसुराल पक्ष से संबंद और भ अधिक मजबूत होंगे दोस्तो यह समय किसी महत्पपून काम में सफलता मिलने से उत्सा और भी अधिक बढ़ेगा जिस से आप अपनी थकान भी भूल जाएंगे किसी प्रकार की प्रतीस प्रदा के छित्र में सफलता प्राप्त करने की उत्तम संभाव नहे हैं जा दोस्त आ रही कोई चिंता समाप्थ होगी जिससे मानसिक सांती रहेगी आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्पपून निर्ने भी इस समय सफल होंगे दोस्तों साथ यह समय कोई सपना साकार होने से मानसिक रूप से सुकून रहेगा समय बहुती महत्पपून है इसका भरपूर श पुचित रहेगा जिहां दोस्तो साती सात यह समय अचानक से कोई मुसीबत में समस्या खड़ी हो सकती है परंतु समझ बूज और सावधानी से आप इससे उभर भी जाएंगे नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों के साथ संपर्क में रहना आपके लिए मान हानी का कारण बन सक सकता है शावधान रहें दोस्तो यह समय सब कुछ ठीक होने के बाबजूद भी मन में कुछ नकारात्मक विचार आ सकते हैं कुछ समय प्रकरती के साथ वे मेडिटेशन में समय व्यतित करना आपको सुकून देगा युवा वर्ग को अपने केरियर से सम्मंदित कार्रे में अधिक ध्यान देने की आवशक था हैं साती सात धन सम्मंदित मामलों में भी किसी तरह का भी कोई समझोता आप ना करें दोस्तो यह समय वाहन या घर की मरमत सम्मंदित कार्रों में अथ्यादिक वे होने से बजट भी आपका बिगर सकता हैं अपने दिस्तेदारों के साथ स अपने एहम को आड़े ना आने दें अन्यथा बनता हुआ काम बिगर जाएगा बहुत ही जल्दबाजी वे उत्तेजना की वज़े से किसी के साथ संबंदों में भी खटास आ सकती हैं इसलिए आप अपनी वानी में मधूरता बनाए रखें दोस्तो साथ साथ इस समय आप अ ज़र अंदाज ना करें छोटी सी भी बात पर ही किसी से कहा सुनी वे बोल चाल हो सकती हैं इसलिए अपने स्वयभाब को सयमित रखना आवशक हैं बच्चों की परिसानियों के निवारन के लिए कुछ समय उनके साथ भी व्यतीत करना जरूरी है परंतु काम की अधिकता र गाने से हात में आई कोई उपलब्द भी खो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात करें लव लैफ के नजरिये से तो यह समय परिवारिक वातावरन खुसन मा रहेगा परिवार के साथ मनुरंजन तथा आमोद प्रमोद में भी समय व्यतीत होगा परिवारिक माह सौंदर्य पूंड रहेगा प्रेम के मामलों में आप भाग्य साली रहेंगे परिवार के साथ सुक्स विदा संबंदी चीजों की स्वापिंग में भी समय व्यतीत होगा परिवारिक माहौल मधूर रहेगा महमान नवाजी और मोज मस्ती में भी यह समय व्यतीत होगा दोस् बैठ कर मामला सुल जाने से संबंद पूर्टे मजबूत हो सकते हैं दोस्तों कुल मिलाकर पती पत्नी के आपसे संबंद मदूर रहेंगे घर का माहूल भी अनुशासित तथा मर्यादित रहेगा दोस्तों बात करें केरियर व्यवसाई की तो यह समय करेच्छित्र में पन हो सकती हैं परन्तु यह भी निश्चित हैं कि आप अपने बल्बूते पर इस्तितियों को समाल भी लेंगे जिससे आपको बहुती खुसी महसूस होगी दोस्तों साथी साथ यह समय व्यवसाई करती विदियों में वरत्दी होगी कोई महत्पपूर डील भी इस समय लग से मित्रता लब प्रहद रहेगी दोस्तों यह समय कारे छित्र में किसी प्रकार का इस्थान या कारे प्रणाली में परिवर्तन करने की आवशक्ता है आलस को अपने उपर आप हावी होने ना दें ऑफिस तथा व्यवसाईक दोनों जगह टीम वर्क के साथ काम करने से इस सम साथ किसी महत्पपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात आपके व्यवसाई में सहिक साबित होगी अगर किसी नए काम की सुरुवात करना चाह रहे हैं तो यह समय आपके लिए सुब हैं परंतु अभी आय सामाने ही रहेगी वरिष्ट अधिकारी भी आपके काम से प्रसन रहेंगे व्यवसाईक गतिविदिया सुचारू रूप से चलती रहेंगी आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित फल भी प्राप्त होंगे सरकारी सेवारत व्यक्तियों का भी अपने अधिनिस्त करमचारियों पर दब दबा बना रहेगा दोस्तो यह समय कारूबारी अपने प्रशाधन संबंदित व्यवसाय विशेश रूप से तरक्की में रहेंगे नौकरी में आपको कोई महत्पपून पद की प्राप्ती होगी जिससे आपको काफे खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त आपका ठीक रहेगा कफ प्रकर करती के लोग बदलते मौसम से अपने आपका बचाव करकर रखें मौसमी बीमारियां जैसे खासी जुखाम आदी परिशान कर सकती हैं आरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें दोस्तों साती सात पेट से संबंदित किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती है अपने खान पान को सहीं बित रखें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा